नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं gyanalay. आइए एक और GK tricks देखते हैं। गुप्त शासक और उनका कालक्रम। मगध में जब मौर्य वंश समाप्त हो गया, उसके बाद मौर्योत्तर शासक आते हैं और मौर्योत्तर शासकों के बाद गुप्त शासकों का आगमन होता है। गुप्त शासक में कौन-कौन से गुप्त शासक थे? जैसे chandragupt प्रथम थे, समुद्रगुप्त थे, विक्रमादित्य थे, भानुगुप्त था, स्कंदगुप्त था। तो इनका क्रम क्या है, उनका कालक्रम क्या है और उनसे जुड़े हुए कुछ तथ्यों को हम आज इस वीडियो में ट्रिक के माध्यम से समझ लेंगे। गुप्त शासक, उनका कालक्रम, ट्रिक ये है, श्री गुप्त को समुद्र में लाने के लिए विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्ता से सहायता मांगी। ट्रिक क्या है? श्री chandragupt, कोई रहा होगा श्री chandragupt, तो श्री chandragupt को समुद्र में लाने के लिए विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्ता से सहायता मांगी। भानुगुप्ता ने स्कंदगुप्त से कहा, भान मतलब विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्ता से कहा कि भाई मैं श्री chandragupt को समुद्र में लाना चाहता हूँ, मेरी सहायता कर दो। विक्रम कुमार गुप्त, जैसे मैं विजय कुमार चौधरी हूँ, वैसे कोई रहा होगा विक्रम कुमार स्कंद। तो विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्त से कहा कि भाई मेरी सहायता कर दो, मैं श्री गुप्त को मैं श्री गुप्त को समुद्र में लाना चाहता हूँ। तो यही ट्रिक है, आप इसे नोट कर लो। श्री chandragupt को समुद्र में लाने के लिए विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्ता से सहायता मांगी। Very simple. श्री chandragupt को समुद्र में लाने के लिए विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्ता से सहायता मांगी। अब आइए इसको डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसका जो पहला शब्द है श्री, श्री से श्रीगुप्त, श्री का मतलब है श्रीगुप्त। श्रीगुप्त ने गुप्त वंश की स्थापना की थी। श्रीगुप्त ने कौशाम्बी में, इलाहाबाद के पास स्थित है कौशाम्बी, एक जिला है उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर श्रीगुप्त ने गुप्त वंश की स्थापना 275 ईस्वी सन में की थी, यानी 275 एडी में कौशाम्बी में श्रीगुप्त ने गुप्त वंश की स्थापना की थी। उसके बाद दूसरा शब्द आ रहा है कि chandragupt. chandragupt से सीधा मतलब हो गया chandragupt प्रथम। chandragupt प्रथम दूसरा शासक था। chandragupt प्रथम जो है वो 319 में गद्दी पे बैठे और इन्हें वास्तविक संस्थापक माना जाता है। गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक chandragupt को माना जाता है। स्थापना तो श्रीगुप्त ने की थी, लेकिन उस समय ये उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं थे, उतना ज़्यादा जो था पॉपुलर नहीं हुए थे।
chandragupt ने वो स्थान दिया या और इसीलिए उन्हें जो है गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। गुप्त chandragupt प्रथम ने 319 बीस में गुप्त संवत भी चलाया था, ठीक है। और इन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि भी chandragupt प्रथम ने धारण की थी। तो ये हो गया समुद्र यहाँ, यानी मैं बता श्री chandragupt को समुद्र में, समुद्र का मतलब तो आप समझ गए समुद्र गुप्त। जब chandragupt की मृत्यु हो गई तो 335 ईस्वी में है समुद्रगुप्त गद्दी पे बैठे। समुद्रगुप्त के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने दक्षिण भारत और उत्तर भारत के कई सारे राजाओं को हराया था। यही कारण है कि समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। नेपोलियन भी विजेता रहा है और इसीलिए इन्हें कहा जाता है कि ये भारत के विजेता रहे, इन्होंने कई सारे राजाओं को जीता है। समुद्रगुप्त की एक प्रशस्ति मिलती है जिसे कहा जाता है प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त की थी जिसमें उस बस समय यानी गुप्त काल के बहुत सारी उससे जुड़ी हुई जानकारियां प्राप्त होती हैं। उसके बाद फिर आता है विक्रम कुमार स्कंद। यहाँ पे विक्रम का एक मतलब है, कुमार का एक मतलब है, स्कंद का एक मतलब है। विक्रम मतलब chandragupt द्वितीय। chandragupt द्वितीय जो थे उन्होंने उन्हें chandragupt विक्र-, विक्रमादित्य भी कहा जाता है क्योंकि उन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, इसलिए उन्हें chandragupt विक्रमादित्य या chandragupt द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है। और इनसे जुड़ा हुआ एक तथ्य है, इन्हीं के दरबार में यानी chandragupt विक्रमादित्य के दरबार में ही चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत आया था। ह्वेनसांग चीनी यात्री था, बौद्ध धर्म की अध्ययन के लिए chandragupt विक्रमादित्य के दरबार में आया था। chandragupt विक्रमादित्य के दरबार में ही कालिदास रहते थे, धन्वंतरी रहते थे, घटपरकर रहते थे, बेताल भट्ट रहते थे। ये सारे लोग जो विद्वान थे ये chandragupt विक्रमादित्य के दरबार को सुशोभित करते थे। विक्रम कुमार, कुमार का मतलब है कुमार गुप्त। chandragupt द्वितीय के बाद कुमार गुप्त गुप्त वंश का राजा बना। कुमार गुप्त ने ही नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। यही पूछा जाता है कि नालंदा का संस्थापक कौन था। नालंदा का संस्थापक था कुमार गुप्त। उसके बाद विक्रम कुमार स्कंद, स्कंद मतलब स्कंद गुप्त। कुमार गुप्त के बाद स्कंदगुप्त गद्दी पर बैठता है। स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था। हूणों को जो पराजित करने वाला राजा था वो था स्कंदगुप्त। और फिर भानुगुप्ता से उसने सहायता मांगी। भानुगुप्त का मतलब भानुगुप्त, ये गुप्त वंश का अंतिम राजा था। तो ये हो गया गुप्त वंश के शासक और उनका सही सही क्रम क्या है। तो सबसे पहले श्रीगुप्त आए, फिर chandragupt प्रथम आए, समुद्रगुप्त आए, chandragupt विक्रमादित्य आए, कुमारगुप्त आए, स्कंदगुप्त आए, भानुगुप्त आए, गुप्त वंश समाप्त। तो ये पूरा था गुप्त शासकों के बारे में, उनसे जुड़े हुए कुछ तथ्य। एक और तथ्य है, श्रीगुप्त और chandragupt के बीच में एक और शासक था जिसका नाम था घटोत्कच। घटोत्कच का नाम का एक गुप्त शासक था जो chandragupt प्रथम से पहले बैठा था, यानी श्रीगुप्त के बाद घटोत्कच गद्दी पे बैठा था, लेकिन वो बहुत ही अयोग्य था, बहुत ही कुछ कम समय के लिए था, इसलिए जो होता वो इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। तो यही सात जो है प्रमुख गुप्त शासक थे जिनको याद करने का ट्रिक है, श्री chandragupt को समुद्र में लाने के लिए विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्ता से सहायता मांग ली। अब तो क्लियर हो गया भाई, अब भी नहीं। श्री chandragupt को समुद्र में लाने के लिए विक्रम कुमार स्कंद ने भानुगुप्त से सहायता मानी। श्री मतलब श्रीगुप्त, chandragupt मतलब chandragupt प्रथम, समुद्र मतलब समुद्रगुप्त, विक्रम मतलब विक्रम विक्रमादित्य यानी chandragupt विक्रमादित्य, chandragupt द्वितीय, कुमार मतलब कुमारगुप्त, स्कंद मतलब स्कंदगुप्त, भानुगुप्त मतलब भानुगुप्त। अब तो याद ही हो गया हो गया भाई। चलिए, अगर आप लोगों को ट्रिक अच्छा लग रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हाँ, थम्स अप जरूर दबाइए, लाइक जरूर कीजिए। और हाँ, अगर कोई कन्फ्यूजन हो रहा है या कोई टॉपिक आपको लगता है कि यार इस पर ट्रिक आनी चाहिए तो हमें ज़रूर बताइए और हम लाने का मतलब उससे जुड़ा हुआ कोई ट्रिक ना कोई आपके लिए लाने का प्रयास करेंगे।